सुप्रभात बच्चों, मैं समिता रानी, राजकीय वरिष्ठ उपाध्याय संस्कृत विद्यालय साबुआना हनुमानगढ़ से। आज हम आपकी हिंदी की पाठ्यपुस्तक कक्षा सात की हिंदी की पाठ्यपुस्तक वसंत भाग दो का बारहवां अध्याय पढ़ेंगे, जिसे लिखा है टी पद्मनाभन ने और उसका शीर्षक है कंचा। चूँकि बच्चों ये पाठ थोड़ा बड़ा है तो हम इसका एक भाग आज पढ़ेंगे। आइए देखते हैं इस अध्याय को। वह नीम के पेड़ों की घनी छांव से होता हुआ सियार की कहानी का मजा लेता आ रहा था। हिलते डुलते उसका बस्ता दोनों तरफ झूमता खनकता था। स्लेट कभी छोटी शीशी से टकराती तो कभी पेंसिल से। यों वे सब उस बस्ते के अंदर टकरा रहे थे, मगर वह न कुछ सुन रहा था न कुछ देख रहा था। उसका पूरा ध्यान कहानी पर केंद्रित था। कैसी मज़ेदार कहानी कौवे और सियार की। सियार कौवे से बोला, प्यारे कौवे, एक गाना गाओ, उन्हें तुम्हारा गाना सुनने के लिए तरस रहा हूँ। और कौवा अपनी प्रशंसा से खुश होकर क्या करता है, कौवे ने गाने के लिए जैसे ही मुँह खोला तो रोटी का टुकड़ा जमीन पर गिर पड़ा। सियार उसे उठाकर नौ दो ग्यारह हो गया। नौ दो ग्यारह एक मुहावरा है बच्चों, जिसका अर्थ भाग जाना, यानी सियार गाना थोड़ी सुनना चाहता था, वो तो रोटी का टुकड़ा लेना चाहता था। और जैसे ही कौवे ने मुँह खोला, रोटी नीचे गिरी तो वह रोटी का टुकड़ा लेकर भाग गया। और वह जोर से हंसा और क्या बोला, बुद्धू कौवा। वह चलते चलते दुकान के सामने रुक गया। वहाँ अलमारी के कांच अलमारी में कांच के बड़े बड़े जार कतार में रखे थे। कतार यानी एक पंक्ति में रखे थे। उनमें चॉकलेट, पिपरमेंट और उनमें बिस्कुट थे। उसकी नज़र उनमें से किसी पर भी नहीं पड़ी। क्यों देखे, उसके पिताजी उसे ये चीज़ें बराबर ला देते थे। फिर भी एक नए जार ने उसका ध्यान आकृष्ट किया। ध्यान आकृष्ट किया यानी ध्यान अपनी ओर खींचा। एक कंधे से वह कंधे से लटकते बस्ते का फीता एक तरफ हटाकर उस जार के सामने खड़ा टुकर टुकर ताकता रहा। नया नया लाकर रखा गया है, उससे पहले उसने वह चीज़ यहाँ नहीं देखी। पूरे जार में कंचे हैं, हरी लकीर वाले बढ़िया सफ़ेद गोले कंचे, बड़े आंवले जैसे, कितने खूबसूरत है। अब तक यह कहाँ थे? शायद दुकान के अंदर। अब दुकानदार ने दिखाने के लिए बाहर रखा होगा। उसके देखते देखते जार बड़ा होने लगा। वह आसमान सा बड़ा हो गया तो वह भी उसके भीतर आ गया। यानी वो कल्पना कर रहा है कि जार जो है वो आसमान जितना बड़ा हो गया और वह उस जार के अंदर ही आ गया है। वहाँ कोई और लड़का तो नहीं था, फिर भी उसे वही पसंद है। छोटी बहन के हमेशा के लिए चले जाने के बाद वह अकेले ही खेलता था। वह कंचे चारों तरफ बिखेरता मज़े से खेलता रहा। तभी एक आवाज़ आई, लड़के तू उस जार को नीचे गिरा देगा। वह चौंक उठा। जार अब छोटा बनता जा रहा था। छोटे जार में हरी लकीर वाले सफ़ेद गोल कंचे छोटे आंवले जैसे।
सिर्फ़ दो जने वहाँ हैं, वह और बूढ़ा दुकानदार। दुकानदार के चेहरे पर कुछ चिड़चिड़ाहट थी। मैंने कहा न, जो चाहते हो वह मैं निकाल कर दूँ। वह उदास होकर अलग खड़ा रहा। क्या कंचा चाहिए? दुकानदार ने जार का ढक्कन खोलना शुरू किया। उसने निषेध में सिर हिलाया। निषेध यानी उसने मना कर दिया। तो फिर सवाल खूब रहा, क्या उसे कंचा चाहिए? क्या चाहिए? उसे खुद मालूम नहीं। जो भी हो, उसने कंचे छूकर, कंचे को छूकर देखा। जार को छूने पर कंचे का स्पर्श करने का एहसास हुआ। अगर वह चाहता तो कंचा ले सकता था, लिया होता तो। स्कूल की घंटी सुनकर वह बस्ता थामे दौड़ पड़ा। देर से पहुँचने वाले लड़कों को पीछे बैठना पड़ता था। उस दिन वही सबके बाद पहुँचा था, इसलिए वह चुपचाप पीछे की बेंच पर बैठ गया। सब अपनी अपनी जगह पर है। रामन अगली बेंच पर है, वह रोज समय पर आता है। तीसरी बेंच के आखिर में मल्लिका के बाद अम्मू बैठी है। जॉर्ज दिखाई नहीं पड़ता। लड़कों के बीच जॉर्ज ही सबसे अच्छा कंचे का खिलाड़ी है। कितना भी बड़ा लड़का उसके साथ खेले, जॉर्ज से मात खाएगा। हारने पर यूँ ही विदा नहीं हो सकता। हारे हुए को अपनी बंद मुट्ठी ज़मीन पर रखनी होगी, तब जॉर्ज कंचा चलाकर बंद मुट्ठी के जोड़ों की हड्डी तोड़ेगा। जॉर्ज क्यों नहीं आया? अरे हाँ, जॉर्ज को बुखार है न, उसे रामन ने सूचना दी थी। उसने मल्लिका को बताया था, जॉर्ज का घर रामन के घर के रास्ते में पड़ता है। ये सारी बातें कौन सोच रहा था? अप्पू। और अप्पू का कक्षा की कक्षा की तरफ़ ध्यान नहीं दे रहा था, क्योंकि उसका ध्यान कहाँ था? कंचे में। मास्टर जी, उसने हड़बड़ी में पुस्तक खोलकर सामने रख ली। रेलगाड़ी का सबक था, यानी अध्यापक जी रेलगाड़ी के बारे में पढ़ा रहे थे। रेलगाड़ी रेलगाड़ी, पृष्ठ सैंतीस। घर पर उसने यह पाठ पढ़ लिया है। मास्टर जी बीच बीच में बेंच से मेज ठोकते हुए ऊँची आवाज़ में कह रहे हैं, बच्चों, तुम में से कई ने रेलगाड़ी देखी होगी। उसे भाप की गाड़ी कहते हैं, क्योंकि उसका यंत्र भाप की शक्ति से चलता है। भाप का मतलब पानी से निकलती भाप से है। तुम लोगों के घरों के चूल्हे में भी। अप्पू ने भी सोचा, रेलगाड़ी, उसने रेलगाड़ी देखी है, छुक छुक, यही रेलगाड़ी है। वह भाप की भी गाड़ी का मतलब। मास्टर जी की आवाज़ अब कम ऊँची थी। वे रेलगाड़ी के हर हिस्से के बारे में समझा रहे थे। पानी रखने के लिए एक खास जगह है, इसे अंग्रेजी में बॉयलर कहते हैं। यह लोहे का बड़ा पीपा है, लोहे का एक बड़ा कांच का जार, उसमें हरी लकीर वाले सफ़ेद गोल कंचे बड़े आंवले जैसे। जॉर्ज अब जब अच्छा होकर आ जाएगा तब उससे कहेगा। उस समय जॉर्ज कितना खुश होगा, सिर्फ़ वे दोनों खेलेंगे और किसी को साथ खेलने नहीं देंगे। तभी क्या होता है, उसके चेहरे पर चौक का टुकड़ा आ गिरा। अनुभव के कारण वह उठकर खड़ा हो गया। मास्टर जी गुस्से में हैं। अरे तू उधर क्या कर रहा है? उसका दम घुट रहा था। बोल। वह खामोश यानी चुपचाप खड़ा रहा। क्या नहीं बोलेगा? वे अप्पू के पास पहुँचे। सारी कक्षा सांस रोके उसी तरफ़ देख रही है। उसकी घबराहट बढ़ गई। मैं अभी किसके बारे में बता रहा था? अध्यापक ने अप्पू से पूछा कि मैं किस बारे में पढ़ा रहा था? कर्मठ मास्टर जी ने उस लड़के का चेहरा देखकर समझ गए कि उसके मन में कुछ और है। शायद उसने पाठ पर ध्यान भी दिया भी हो। अगर दिया है तो उसका जवाब उसके मन से बाहर ले आना है। इसी में उनकी सफलता। अध्यापक जी क्या चाहते थे कि जो मैंने पढ़ाया है वो उसके मुँह से सुने। हाँ हाँ बता, डरना मत। मास्टर जी ने देखा अप्पू की जबान पर जवाब था हाँ हाँ। वह कांपते हुए क्या बोला? कंचा। कंचा। वे सक पका गए। कक्षा में भूचाल आ गया। स्टैंड अप। मास्टर साहब की आँखों से चिंगारियाँ सुलग रही थी, यानी अध्यापक जो पढ़ा रहे थे वह बच्चा नहीं सुन रहा था। अप्पू रोता हुआ बेंच पर चढ़ा। पड़ोसी कक्षा के टीचर ने दरवाजे से झाँक कर देखा, फिर सम्मिलित हँसी। रोकने की पूरी कोशिश करने पर भी वह अपना दुख रोक नहीं सका, सुबकता रहा। रोते रोते उसका दुख बढ़ता ही गया। सब उसकी तरफ़ देख देख कर उसकी हँसी उड़ा रहे थे। रमन, मल्लिका सब। बेंच पर खड़े खड़े उसने सोचा, दिखा दूँगा सबको। जॉर्ज को आने दो। जॉर्ज जब आए, जॉर्ज के आने पर वह कंचे खरीदेगा। इनमें से किसी को वह खेलने नहीं बुलाएगा। कंचे को देखकर ये ललचाएँगे, इतना खूबसूरत कंचा है। हरी लकीर वाले सफ़ेद गोल कंचे बड़े आंवले जैसे। तब शक हुआ, कंचा मिले कैसे? क्या मांगने पर दुकानदार देगा? जॉर्ज को साथ लेकर पूछे, नहीं दे तो। अब भी वह किसके बारे में सोच रहा था? कंचा के बारे में। किसी को शक हो तो पूछ लो। अध्यापक जी ने पूछा कि मैंने जो पढ़ाया है किसी को कुछ नहीं समझ में आया तो पूछ लो। मास्टर जी ने उस घंटे का सबक समाप्त किया। क्या किसी को कोई शक नहीं? अप्पू की शंका अभी दूर नहीं हुई थी। वह सोच रहा था, क्या जॉर्ज को साथ ले चलने पर दुकानदार कंचा नहीं देगा? अगर खरीदना ही पड़े तो कितने पैसे लगेंगे? रामन ने मास्टर जी से सवाल किया और उसे सवाल का जवाब मिला। अमणी ने शंका का समाधान कराया। कई छात्रों ने यह दोहराया। अप्पू क्या सोच रहे हो? मास्टर जी ने पूछा। हूँ, पूछ लो न, शंका क्या है? शंका ज़रूर है। अब अप्पू के मन में क्या चल रहा था कि क्या जॉर्ज को साथ ले चलने पर दुकानदार कंचे देगा? नहीं तो कितने पैसे लगेंगे? क्या पाँच पैसे में मिलेगा, दस पैसे में? क्या सोच रहे हो? पैसे क्या? कितने पैसे चाहिए? किसके लिए? वह कुछ नहीं बोला। हरी लकीर वाले सफ़ेद गोल कंचे उसके सामने से फिसलते गए। मास्टर जी ने पूछा, क्या रेलगाड़ी के लिए? उसने सिर हिलाया। बेवकूफ़, रेलगाड़ी को पैसे से खरीद नहीं सकते। अगर मिले तो उसे लेकर क्या करेगा? धन्यवाद बच्चों, आगे का भाग हम दोबारा पढ़ेंगे।